हलो गाईज, वेल्गाम टो मैं चैनल, मैं आज दिखाना हूँ आपको पीवी सिंदु जी का फ्रीहन आउटलाइन स्केच आंक से स्टार्ट किया है, आप देख सकते हो गाईज आंक से स्टार्ट करना पोट्रेट बहुत ही आसन होता है मुझे असन लगता है आंक से स्टार्ट करना, इसलिए मैं आंक से स्टार्ट करता हूँ मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप आंक से ही स्टार्ट करे जब आप फ्रीहन से ड्रॉइंग करोगे तो freehand से जब आप drawing करोगे तो आपको measurement खुद ही समझना होगा इसके लिए आप कोई scale नहीं यूज कर सकते हो ना कोई pencil यूज कर सकते हो measurement के लिए freehand से drawing करना एही मतलब है कि आप बिना कोई measurement यूज करके आप freehand drawing करो मैं sylfic pencil से freehand drawing कर रहा हूँ बिना किसी grid line यूज करके बिना किसी measurement यूज करके आप देख सकते हो गाईज आपको पुड़ा sketch observe करके करना होगा यही है freehand का मतलब freehand drawing का यही मतलब है कि आप पुड़ा sketch freehand करो observe करके करो मैं sketch के लिए 2B mechanical pencil यूज कर रहा हूँ आप outline के लिए HB pencil भी यूज कर सकते हो मैं 2B pencil से कर रहा हूँ कोई जल्दी नहीं है गाईस दीरे दीरे आपको करना होगा बहुत ही patience लगता है freehand से drawing करने में जब आप करोगे freehand से drawing आपको समझ में आएगा कितना patience लगता है deadline से draw करना इतना patience नहीं लगता जितना freehand से आप drawing करोगे उतना ही patience आपको लगेगा drawing में patience ले आना बहुत ही जरूरी होता है इसलिए मैं आपको suggest करूँगा कि freehand से drawing करो and patience ले आओ drawing में ले आना बहुत ही जरूरी होता है drawing में patience बहुत ही अच्छा लगता है free hand से drawing करना आप कोई भी drawing बना सकते हो free hand से इसके लिए आपको continue practice करना होगा मैं आपको suggest करूँगा Google से बहुत सरे reference picture आप download कर लो and continue practice करते रहो free hand से आपको धीरे धीरे आ जाएगा बहुत सरे free hand outline sketch आपको दिखाऊँगा daily आपको भी मैं suggest करूँगा कि आप continue practice करते रहो आपको भी धीरे धीरे आ जाएगा free hand से drawing करने का एही मतलब है कि आपको समझना होगा आपको के बीच जो distance है और आपको idea लगना होगा कितना distance हो सकता है इसलिए मैं आपको free hand से drawing दिखा रहा हूँ क्योंकि आप समझ सको and free hand से drawing कर सको देखकर आप आसानी से कर पाओ free hand से drawing इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ free hand से drawing इसी तरह से मैं बनाते रहूँगा आपके जो doubt से पुरा clear हो जाएगा free hand से drawing करने का जो doubt से and इसी तरह से मैं tutorial और भी बनाते रहूँगा आप देखते रहे है keep watching and I hope आपको अच्छा लगा guys please do like and comment so guys next tutorial में मिलते हैं thanks for watching झाल